डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, आरबीआई ने फेस को दी मान्यता। हाल ही में आरबीआई ने Fintech Association for Consumer Empowerment यानी फेस को फिनटेक क्षेत्र में स्वनियामक संगठन के रूप में मान्यता दी है। बता दें कि SRO-FT media क्षेत्र में स्वनियमन की सफलता है, जिसे इंटरनेट तथा मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया की आचार संहिता द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। गौरतलब है कि आरबीआई को SRO-FT के रूप में मान्यता के लिए तीन आवेदन प्राप्त हुए थे। इन आवेदनों में से आरबीआई ने Fintech Association for Consumer Empowerment यानी फेस को SRO-FT के रूप में मान्यता दी है। साथ ही शेष दो आवेदनों में से एक को पुनः प्रस्तुत करने के प्रावधान के साथ वापस कर दिया है, जबकि तीसरा आवेदन अभी भी जांच के अधीन है। चलिए अब जानते हैं Fintech Association for Consumer Empowerment यानी फेस के बारे में। यह भारत में फिनटेक ऋणदाताओं का एक स्वनियामक उद्योग निकाय है। इसकी स्थापना का उद्देश्य फिनटेक क्षेत्र में उपभोक्ताओं के अधिकारों और सुरक्षा को बढ़ावा देना है। इसके सदस्यों की संख्या लगभग 50 है। इस संगठन के सदस्य भारत में डिजिटल ऋण कारोबार की लगभग 80% मात्रा का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसका मुख्य लक्ष्य फिनटेक क्षेत्र में नवाचार और विवेक के बीच संतुलन स्थापित करना है। चलिए अब जानते हैं भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के बारे में। यह भारत का केंद्रीय बैंक है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार की गई थी। यह मूल रूप से वर्ष 1935 में एक निजी इकाई के रूप में स्थापित किया गया है। इसका शुरुआती केंद्रीय कार्यालय कोलकाता में स्थापित किया गया था, जिसे वर्ष 1937 में स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया था। इसका राष्ट्रीयकरण वर्ष उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत का केंद्रीय बैंक है जिसकी स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार की गई थी। दो, इसका शुरुआती केंद्रीय कार्यालय कोलकाता में स्थापित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।